दोस्तों, अगर आपने सेकेंड ac me एक RAC वाला टिकट लिया है या फिर आपकी जो वेटिंग वाली टिकट थी सेकेंड एसी की वो चेंज होकर के RAC में आ गई है, तो इस सिचुएशन में आपको सीट कौन सी मिलेगी, क्या आप जर्नी को कर सकते हैं या फिर नहीं, सारा कुछ डाउट मैं आपका आज की इस वीडियो में पूरा डिटेल में क्लियर करने वाला हूं। साथ के साथ आपको इस वीडियो को भी स्किप करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। वीडियो यहीं से स्टार्ट होने वाला, तो आइए चलिए शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा समझाता हूं RAC का मतलब कि आखिर RAC का मतलब होता क्या है। तो दोस्तों, RAC का जो फुल फॉर्म होता है रिजर्वेशन अगेंस्ट कैंसिलेशन, यानी कि दोस्तों जब भी एक कंफर्म टिकट कैंसिल होती है, आपकी जो RAC वाली टिकट है उसको उठा के कंफर्म कर दिया जाता है। तो दोस्तों RAC की टिकट्स भी कंफर्म होती हैं, लेकिन अगर उनका नंबर बहुत ज्यादा होता है तो वो वहां पे कंफर्म नहीं होती हैं। नॉर्मली अगर कोई भी फेस्टिवल वगैरह नहीं चल रहा है तो आपकी 3 से लेकर 4 नंबर तक की RAC एक दिन में इजिली क्लियर हो जाती है चार्ट प्रिपरेशन के टाइम तक। अभी हम लोग मान लेते हैं कि आपकी जो RAC वाली टिकट है वो चार्ट प्रिपरेशन के बाद भी कंफर्म नहीं हुई, तो उस सिचुएशन में क्या होने वाला है। तो दोस्तों आप जी हाँ बिल्कुल अपने उस RAC की टिकट के साथ ट्रेवल कर सकते हैं और आपको सीट कौन सी मिलेगी, आपने सेकंड ac me अपनी टिकट को बुक कराया है तो आपको सेकंड ac me जो साइड लोअर वाली सीट होती है उसकी हाफ सीट आपको वहां पे प्रोवाइड करा दी जाएगी और उस अगली हाफ सीट पे कोई भी एक दूसरा पैसेंजर आपके साथ आके बैठा होगा, यानी कि एक साइड लोअर वाली सीट पे वहां पे दो पैसेंजर होंगे, एक आप रहेंगे और कोई भी एक दूसरा पैसेंजर होगा, चाहे तो आपके साथ वाला ही हो सकता है। अगर आप सिंगल यात्रा कर रहे हैं तो वो कोई भी एक दूसरा पैसेंजर वहां पे होगा। तो दोस्तों अगर आपकी सेकेंड ac me RAC हो चुकी है तो वहां पे आपको परेशान होने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, आप एक हाफ सीट के साथ ट्रेवल कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं अपनी RAC की टिकट को कैंसिल करना तो इसके लिए रूल थोड़े से डिफरेंट हैं, कब और कितना कैंसिलेशन चार्ज लगेगा इसके ऊपर मैंने डिटेल में वीडियो बना रखी है। आपको इस वीडियो का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो अगर आप इंटरेस्टेड होंगे तो उस वीडियो को वहां से चेकआउट कर लीजिएगा। मैं मिलता हूं आपसे एक अगले इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, take care and happy journey.